नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नरेंद्र मोदी को किया प्रधानमंत्री नियुक्त, 9 जून को होगा शपथ ग्रहण। एनडीए संसदीय दल के नेता नरेंद्र मोदी रविवार शाम सात बजकर पंद्रह मिनट पर लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शुक्रवार को नरेंद्र मोदी को तीसरी बार सरकार बनाने का न्यौता दिया है। इसके साथ ही राष्ट्रपति मुर्मू ने नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद के लिए मनोनीत करने के साथ कहा है कि नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह रविवार की शाम को होगा। इससे पहले भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने राष्ट्रपति को एनडीए संसदीय दल के नेता के रूप में नरेंद्र मोदी के चयन से संबंधित एक पत्र सौंपा। इसी के साथ यह तय हो गया है कि राष्ट्रपति 9 जून 2024 को शाम सात बजकर पंद्रह मिनट पर राष्ट्रपति भवन में प्रधानमंत्री और केंद्रीय मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगी। Jharkhand में 16 जून के बाद मानसून पहुंचने के आसार। राज्य में चल रहे तेज गर्मी से फिलहाल राहत मिलने वाली नहीं है। मौसम विभाग रांची ने अपने पूर्वानुमान में कहा है कि Jharkhand में अब 16 जून के बाद ही मानसून के पहुंचने के आसार हैं। वहीं 15 जून से राज्य में बारिश की गतिविधियां तेज होने की संभावना है। मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार अभी गर्मी का दौर जारी रहेगा। राज्य में कहीं-कहीं हीट वेव की स्थिति भी बनी रहेगी। इसी दौरान राज्य का अधिकतम तापमान 38 से लेकर 46 डिग्री के बीच रहेगा। हालांकि कई जिलों में मौसम में भी बदलाव होते रहेगा। कहीं-कहीं हल्के या मध्य दर्जे की बारिश होगी। राज्य के कई हिस्सों में अगले चार दिनों के दौरान कुछ जगहों पर तेज हवा और वज्रपात या येलो अलर्ट जारी किया गया है। सरांडा के जंगल से सीआरपीएफ जवान को एयरलिफ्ट कर भेजा रांची। Jharkhand के सरांडा जंगल में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के एक जवान को पैरालिसिस अटैक आ गया है। उसे एयरलिफ्ट करके राजधानी रांची ले जाया गया है। सरांडा जंगल में तैनात सीआरपीएफ 26 बटालियन के जवान का नाम उत्तम कुमार बताया गया है। पैरालिसिस अटैक के बाद उसकी गंभीर स्थिति को देखते हुए उन्हें बीएसएफ के हेलीकॉप्टर से बेहतर इलाज के लिए रांची भेजा गया। जैसे ही जवान को पैरालिसिस अटैक की जानकारी मिली, शुक्रवार को सुबह करीब 10 बजे बीएसएफ के हेलीकॉप्टर ने पश्चिमी सिंहभूम के मेघाहातुबुरू मैदान स्थित हेलीपैड पर लैंड किया। हेलीकॉप्टर लैंड करते ही सीआरपीएफ के अधिकारी व जवान गंभीर रूप से बीमार उत्तम कुमार को बिना देरी किए स्ट्रेचर से हेलीकॉप्टर के माध्यम से रांची ले जाया गया। गोड्डा, जामताड़ा व पाकुड़ में नई पुलिस लाइन का उद्घाटन जल्द। Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने Jharkhand police housing corporation limited के भवन निर्माण से जुड़ी योजनाओं की समीक्षा की है। इस मौके पर उन्होंने अधिकारियों से स्वीकृत सभी थाना भवनों का निर्माण जल्द कार्य शुरू करने को कहा है। उन्होंने सभी थानों के परिसरों में वन विभाग के सहयोग से वृक्षारोपण करने का निर्देश दिया। बता दें, राज्य के गोड्डा, जामताड़ा और पाकुड़ में नई पुलिस लाइन बनकर तैयार है। इसका उद्घाटन जल्द किया जाएगा।
Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि Jharkhand police housing corporation limited द्वारा जिन भवन निर्माण योजनाओं का क्रियान्वयन किया जाना है, उनमें पूरी पारदर्शिता बरती जानी चाहिए। मुख्यमंत्री ने स्वीकृत सभी थाना भवनों का निर्माण शीघ्र शुरू करने और लंबित भवनों का निर्माण कार्य यथाशीघ्र पूरा करने का निर्देश दिया है। Jharkhand के सभी कॉलेजों में बंद होगी पीजी की पढ़ाई। प्रदेश के उच्च शिक्षा विभाग की ओर से एक ऐसा प्रस्ताव तैयार किया गया है जिसमें सभी कॉलेजों से पीजी की पढ़ाई को बंद करने का प्रावधान किया गया है। इस संबंध में सारे विश्वविद्यालयों से प्रस्ताव भी मांगा गया है। इसे लेकर उच्च शिक्षा विभाग में एक बैठक सभी विश्वविद्यालय के पदाधिकारियों के साथ हो चुकी है। इसी प्रस्ताव को विभाग Jharkhand सरकार को भेजने की तैयारी कर रहा है। इस प्रस्ताव में कॉलेजों में पीजी की पढ़ाई बंद कर अब एक ही जगह सारे विश्वविद्यालय में इसकी पढ़ाई होगी। दरअसल यूजीसी के आदेश के बाद Jharkhand सरकार भी इस दिशा में कदम बढ़ा चुकी है। इस संबंध में कोल्हान विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार डॉक्टर राजेंद्र भारती ने कहा है कि यूजीसी के निर्देश के अनुसार ही यह प्रस्ताव तैयार किया गया है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के नियमों के आलोक में इस तरह का प्रस्ताव है। इसे लेकर बैठक भी उच्च शिक्षा विभाग में हो चुकी है। प्रस्ताव कैबिनेट के पास होने के बाद ही यह राज्य में लागू हो पाएगा। जुलाई में फिर शुरू होगा सरकार आपके द्वार कार्यक्रम। लोकसभा चुनाव खत्म होते ही Jharkhand सरकार हरकत में आ गई है। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने सरकार के अहम अभियान सरकार आपके द्वार कार्यक्रम शुरू करने जा रही है। इसको लेकर मुख्यमंत्री ने मुख्य सचिव व सभी विभागीय सचिवों को निर्देश दिया है कि इसका ब्लू प्रिंट तैयार कर ले। बहुत जल्द अभियान को शुरू करने के लिए अहम बैठक होगी। मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद सचिवालय स्तर पर हलचलें तेज हो गई है। बताते चले कि पूर्ववर्ती मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की महत्वाकांक्षी अभियान आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत 12 अक्टूबर से शुरू की गई थी। अब तक कुल तीन चरण का अभियान चलाया जा चुका है, जिसका काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था। इसलिए इस अभियान को सरकार ने फिर से शुरू करने का निर्णय लिया है। खूंटी में पीएलएफआई के तीन उग्रवादी गिरफ्तार। खूंटी जिले के जरियागढ़ थाना क्षेत्र के व्यवसायियों से लगातार लेवी की मांग करने वाले प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India के तीन सक्रिय उग्रवादियों को पुलिस ने गुरुवार को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपितों के पास से पीएलएफआई के पर्चे, संगठन के विस्तार से संबंधित प्रेस विज्ञप्ति, दो बाइक और पाँच मोबाइल बरामद किए गए। तोरपा के अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी क्रिस्टोफर केरकेट्टा ने शुक्रवार को प्रेस वार्ता में बताया है कि पुलिस अधीक्षक अमन कुमार को गुप्त सूचना मिली थी कि पीएलएफआई के कुछ उग्रवादी व्यवसायियों से लेवी वसूलने के लिए जरियागढ़ आने वाले हैं। इस पर पुलिस टीम ने कैंची मोड़ के पास एंटी क्राइम चेकिंग अभियान चलाया है। इसी दौरान एक बाइक पर सवार तीन युवकों को संदिग्ध हालात में पकड़ा गया। उनकी तलाशी लेने पर संगठन के पर्चे आदि बरामद किए गए हैं।
एसपी को भाड़े की स्कॉर्पियो, एसएचओ को मिलेगी बोलेरो। Jharkhand पुलिस किराए पर स्कॉर्पियो और बोलेरो लेगी। एसपी को स्कॉर्पियो और थानेदार को बोलेरो दी जाएगी। थानों और पेट्रोलिंग में कबाड़ हो चुके वाहनों को भी बदलने की तैयारी है, लेकिन इस साल वाहनों की खरीद नहीं हो पाएगी। ऐसे में पुलिस मुख्यालय ने किराए पर वाहन लेने की योजना बनाई है। राज्य पुलिस मुख्यालय ने इससे जुड़ा प्रस्ताव भी गृह विभाग को भेजा है। वित्त विभाग के निर्देशों के बाद राज्य पुलिस मुख्यालय ने प्रस्ताव भेजा है। प्रस्ताव के मुताबिक जिलों के एसपी व कमांडेंट भी आठ से दस साल पुराने वाहनों का इस्तेमाल करते हैं। अधिकतर वाहन अब खस्ताहाल स्थिति में है। ऐसे में जिलों के एसपी व कमांडेंट के लिए स्कॉर्पियो किराए पर ली जाएगी। पाकुड़ में युवती के साथ गैंग रेप मामले में आठ आरोपियों ने कोर्ट में किया सरेंडर। पाकुड़ के हिरनपुर थाना क्षेत्र में एक जून की शाम दलित युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म मामले में पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए दो जून को ही मामला दर्ज कर दोनों आरोपियों को जेल भेज दिया था। वहीं ग्यारह आरोपियों के विरुद्ध मामला दर्ज किया गया था। पुलिस के भय से कुल आठ आरोपियों ने शुक्रवार को जिला व्यवहार न्यायालय पाकुड़ में आत्मसमर्पण कर दिया है। वहीं एक अभियुक्त फरार है। बताया जा रहा है कि विगत शनिवार को हिरणपुर थाना क्षेत्र में दलित युवती के साथ गैंग रेप की घटना को ग्यारह बदमाशों ने अंजाम दिया था। इसको लेकर पीड़िता ने अपने परिजन के साथ रविवार को थाने में शिकायत दर्ज कराई थी। साथ ही दो लोगों को ग्रामीणों के सहयोग से पुलिस के हवाले कर दिया गया था। इसके बाद हिरणपुर पुलिस ने मामले को संज्ञान में लेते हुए त्वरित कार्रवाई करते हुए दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया था। Jharkhand के इंटर कॉलेजों में नामांकन के लिए सीट घटाने का विरोध। Jharkhand में संचालित इंटर कॉलेजों में कला, विज्ञान व वाणिज्य संकाय में नामांकन को लेकर तीन सौ चौरासी सीट निर्धारित करने के निर्णय का विरोध करने की घोषणा की गई है। Jharkhand राज्य वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के शुक्रवार को सर्वोदय निकेतन स्कूल में हुई राज्य स्तरीय बैठक में Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा सीट घटाने का विरोध किया गया। वक्ताओं ने जैक से सीट घटाने के निर्णय को वापस लेने की मांग की है। वक्ताओं ने कहा है कि जैक अधिनियम 2006 में स्पष्ट है कि प्लस टू स्तर के संस्थानों में सीट निर्धारण का अधिकार जैक को है। इसके बावजूद शिक्षा सचिव के पत्र के आधार पर सीट क्यों घटा दिया गया? jac board से निर्णय क्यों नहीं कराया गया? वहीं सरकारी प्लस टू स्कूलों में असीमित नामांकन की खुली छूट कैसे दी गई है? बैठक में इंटर कॉलेजों में सीट निर्धारण के निर्णय, अनुदान की राशि में अस्सी प्रतिशत बढ़ोतरी तथा वित्त रहित शिक्षक कर्मचारियों को बिहार की तर्ज पर राज्यकर्मी का दर्जा देने की मांग को चर्चा की गई है। सरायकेला में जमीन अधिग्रहण को लेकर पुलिस और ग्रामीणों के बीच झड़प। सरायकेला से राजनगर होते हुए चक्रधरपुर तक सड़क चौड़ीकरण का काम किया जा रहा है। इसे लेकर जिला अंचल के तितिरबिला मौजा में जिला प्रशासन द्वारा जमीन अधिग्रहण किया जा रहा है।
शुक्रवार को स्थानीय ग्रामीणों ने इसका विरोध किया, जिसके बाद मामला इतना बढ़ गया कि ग्रामीणों और पुलिस जवानों के बीच धक्का मुक्की भी हो गई है। काम शुरू कराने के लिए प्रशासन द्वारा ग्रामीणों पर लाठीचार्ज भी किया गया। इस पर ग्रामीण और उग्र हो गए। ग्रामीणों के उग्र तेवर को देखते हुए जिला प्रशासन ने फिलहाल काम बंद करा दिया है। इस मामले में जिला प्रशासन ने सरायकेला थाना में सात नामजद और 130 अज्ञात के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। प्री मानसून के नाम पर 10 दिनों तक होगी तीन से चार घंटे बिजली कटौती। बिजली विभाग अब प्री मानसून के नाम पर 10 दिनों तक तीन से चार घंटे बिजली की कटौती करेगा। जमशेदपुर एरिया बोर्ड के स्तर पर बिजली कटौती का शेड्यूल तैयार किया गया है। इसमें सुबह से लेकर दोपहर तक में एक फीडर दो दिन अधिकतम बिजली काटी जाएगी। वहीं बिजली आपूर्ति ठप रहने के दौरान विभागीय टीम फीडर से जुड़े बिजली तारों, ट्रांसफार्मरों के आसपास पेड़ व पौधों की डाली की छंटाई का काम करेंगे। इस दौरान बिजली के जर्जर तार व उपकरण भी बदले जाएँगे। इसके अलावा आंधी बारिश के दौरान बिजली आपूर्ति प्रभावित होने की विशेष परिस्थिति होने पर उससे ससमय निपटने के लिए बिजली विभाग की टीम प्रखंडवार अलग से मोर्चा संभालेगी। गौरतलब हो कि इस साल गर्मी के मौसम को लेकर पाँच से छः माह पूर्व जनवरी फरवरी में एक माह मेंटेनेंस के नाम पर कटौती कर चुका है। आलमगीर आलम से सीएम चंपई ने वापस लिए आवंटित सभी विभाग। टेंडर कमीशन घोटाले में न्यायिक हिरासत में रह रहे मंत्री आलमगीर आलम से सभी विभाग वापस ले लिए गए हैं। ये सभी विभाग अब मुख्यमंत्री चंपई सोरेन संभालेंगे। मुख्यमंत्री के पास पूर्व में आवंटित विभागों के साथ साथ संसदीय कार्य विभाग, ग्रामीण विकास विभाग, ग्रामीण कार्य विभाग तथा पंचायती राज विभाग भी रहेगा। बता दें, मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने शुक्रवार को इस संबंध में सूचना जारी कर दी है। ये चारों विभाग आलमगीर आलम के पास थे। संध्या चौपाल में मंत्री मिथिलेश ने किया जनसंवाद। गढ़वा विधायक Jharkhand सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने मेराल प्रखंड के विभिन्न पंचायतों में संध्या चौपाल लगाकर लोगों के समस्याओं का निराकरण करने का कार्यक्रम प्रारंभ किया है। मंत्री ने गोंदा पंचायत के संध्या जन चौपाल कार्यक्रम में पहुंचकर लोगों से संवाद किया है। उनके द्वारा मौके पर ही कई ग्रामीणों की समस्याओं का समाधान किया गया। साथ ही मंत्री ने कहा है कि लोगों के समस्याओं का हर संभव समाधान के लिए वे आगे भी तत्पर रहेंगे। एक दिन पूर्व पड़वा पंचायत में भी संध्या चौपाल में जन संवाद कर मंत्री ने लोगों की समस्याओं का समाधान किया था। मौके पर काफी संख्या में कार्यकर्ता व ग्रामीण मौजूद थे। अंतर्राष्ट्रीय छऊ नृत्य को लेकर सीएम किए गए आमंत्रित। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन से शुक्रवार को श्री सार्वजनिक मां मनसा क्लब बासुंडा गम्हरिया सरायकेला खरसावां के प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की। उन्होंने मुख्यमंत्री को बासुंडा में 15 जून को आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय छऊ नृत्य कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होने के लिए आमंत्रण पत्र सौंपा है। इस अवसर पर आदिवासी कला एवं संस्कृति भवन का भी उद्घाटन मुख्यमंत्री के हाथों किया जाना है। मुख्यमंत्री से मुलाकात करने वालों में मांझी बाबा पिठौ टुडू के साथ श्री श्री सार्वजनिक मां मनसा क्लब बासुडा के मुकेश सिंह देव शामिल थे।
टीबी से बचने के लिए युवाओं बुजुर्गों को भी लगेगा बीसीजी का टीका। टीबी से बचाव के लिए नवजात को दिए जाने वाला बीसीजी टीका अब राज्य के युवाओं और बुजुर्गों को भी दिया जाएगा। आईसीएमआर की सिफारिश के बाद राज्य के 12 जिलों में अभियान चलाकर टीका लगाया जाएगा। राज्य यक्ष्मा पदाधिकारी डॉक्टर कमलेश कुमार ने बताया है कि राज्य से टीबी के खात्मे के लिए दो अभियान चलाए जाएंगे। एक में राज्य के सभी जिलों में सहिया घर घर जाकर लक्षणों के आधार पर टीबी के मरीजों की पहचान करेंगी। वहीं लक्षण वाले मरीजों की पहचान के बाद नमूना लेकर निःशुल्क जांच कराई जाएगी। टीबी की पुष्टि होने पर मुफ्त उपचार किया जाएगा। अभियान 7 से 20 जून तक चलेगा। वहीं दूसरी अभियान राज्य के 12 जिलों में चलेगा। इन जिलों में रांची, खूंटी, लोहरदगा, लातेहार, चतरा, रामगढ़, बोकारो, जामताड़ा, गिरिडीह, दुमका, साहेबगंज और पश्चिमी सिंहभूम शामिल हैं। सरकार पचास हजार गिग श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा के दायरे में लाएगी। रांची समेत राज्य के विभिन्न शहरों में काम कर रहे पचास हजार से अधिक गिग श्रमिकों को सरकार सामाजिक सुरक्षा के दायरे में लाएगी। एक गिग कामगार वे हैं जो ऑनलाइन कंपनियों के लिए भोजन, सामान की डिलीवरी समेत अन्य सेवाएं देते हैं। श्रम एवं नियोजन विभाग के अधिकारी जल्द ही ऑनलाइन कंपनियों के साथ वर्कशॉप कर आपसी सहमति बनाएंगे। इसके बाद प्रस्ताव विधानसभा में भेजा जाएगा। वह कैबिनेट की मंजूरी के बाद इसे राज्य में लागू कर दिया जाएगा। Jharkhand में स्कूल आज से खुल रहे पर एमडीएम का पैसा नहीं। Jharkhand में सरकारी स्कूल 8 जून से ग्रीष्मावकाश के बाद खुलने जा रहा है। इधर प्रारंभिक स्कूलों में मध्याह्न भोजन के लिए राशि नहीं है। ऐसे में स्कूलों के शिक्षकों के पास यह समस्या आ पड़ी है कि स्कूल खुलने के बाद वे बच्चों को कैसे मध्याह्न भोजन कराएंगे। बता दें कि सरकारी स्कूलों को वर्तमान वित्तीय वर्ष 24-25 के लिए अब तक कुकिंग कास्ट की राशि नहीं मिली है। इसकी वजह से यह समस्या आ रही है। इससे पूर्व अंडा के लिए दी गई राशि से ग्रीष्मावकाश से पहले स्कूल में मध्याह्न भोजन चल रहा था। इसी राशि से सप्ताह में दो दिन अंडा के अलावा दाल, सब्जी, तेल, मसाला लाकर मध्याह्न भोजन बनाया जा रहा था। दिव्यांग पारा शिक्षकों को मिलेगी पाँच प्रतिशत छूट। Jharkhand के पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा में दिव्यांग पारा शिक्षकों को पाँच प्रतिशत की छूट मिलेगी। एससी, एसटी, ओबीसी की तर्ज पर पैंतीस फीसदी अंक लाने पर दिव्यांग पारा शिक्षक भी पास कर जाएंगे। इसके लिए नियमावली में संशोधन किया जा रहा है। नियमावली संशोधन के बाद दूसरी आकलन परीक्षा का शेड्यूल जारी किया जाएगा और परीक्षा ली जाएगी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग को दे दिया है। बता दें, पहली आकलन परीक्षा में सामान्य वर्ग के पारा शिक्षकों के लिए चालीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य था। वहीं दिव्यांगों के लिए भी अलग से कोई प्रावधान नहीं किया गया था, जिससे उनका भी क्वालिफाइंग अंक चालीस फीसदी ही हो गया था।
पीएम किसान की सत्रहवीं किस्त जून लास्ट तक। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत देश के करोड़ों किसानों के खाते में सत्रहवीं किस्त के पैसे आने वाले हैं। इससे पहले केंद्र सरकार ने 28 फरवरी 2024 को पीएम किसान योजना की सोलहवीं किस्त के पैसे किसानों के खाते में डाली थी। क्योंकि सरकार प्रत्येक चार महीने में पीएम किसान योजना के तहत किसानों के खाते में दो हज़ार रुपये जमा कराती है, इस लिहाज से अब जून के महीने में किसानों के खाते में पीएम किसान की सत्रहवीं किस्त के पैसे आने वाले हैं। हालांकि 18वीं लोकसभा के लिए चुनावी प्रक्रिया अभी समाप्त ही हुई है और नई सरकार के गठन की प्रक्रिया चल रही है, इसलिए फिलहाल सरकार की ओर से तारीख का ऐलान नहीं किया गया, लेकिन उम्मीद जाहिर की जा रही है कि जून 2024 के आखिरी सप्ताह में पीएम किसान की सत्रहवीं किस्त के पैसे किसानों के खाते में डाल दिए जा सकते हैं। धन्यवाद।